आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम।
श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, आज हम विंध्याचल की हरी भरी पर्वत श्रेणियों के बीच में फिर से एक परम पवित्र धाम, जो कि भीलट बाबा का धाम है। यह धाम गांव कुमड़ी में स्थित है और बड़ा ही प्रिय और पवित्र धाम है। कहते हैं इस स्थान पर बहुत से लोगों की मनोकामनाएं पूर्ण होती है। हमने सुना, मन में विचार आया कि अपने दर्शकों की सेवा में यहाँ की सब विषय वस्तु प्रस्तुत करना चाहिए और देव भीलट के भी सन लिए। तो चलिए करते हैं अब भीलट बाबा के दर्शन। बंधुओं, इस क्षेत्र में गाय को देवी के रूप में पूजा जाता है। तो देखिए, मंदिर परिसर के सामने गौ माता अपने बछड़े को दूध पिला रही है। देखिए, बड़ा ही सुंदर और विशाल परिसर बना हुआ है। यहाँ पर ये यज्ञशाला है, यह यज्ञवेदी है। इसमें तीन परिधियां हैं। कहते हैं जो यज्ञवेदी का दर्शन करता है उसके तीनों प्रकार के पाप, जो पाप मन से किए गए हैं, जो पाप वचन से किए गए हैं और जो पाप शरीर से किए गए हैं, ये तीनों पाप यज्ञवेदी के दर्शन करने से मनुष्यों के दूर हो जाते हैं। अलग अलग दिशाओं में अलग अलग देवी और देवताओं की स्थापना के लिए अलग अलग पीठ यहाँ पर बनाए गए हैं। जब यज्ञ होता है तो ये जो सामने प्रधान पीठ दिख रहा है, यहाँ पर प्रधान देवता की स्थापना की जाती है और बाद में ये जो अलग अलग दिशाओं में अलग अलग पीठ हैं, इन पर उन अलग अलग दिशाओं के देवी और देवताओं की स्थापना आचार्य लोग करते हैं।
इस यज्ञशाला में प्रतिवर्ष यज्ञ होते हैं, ऐसा हमने यहाँ के दर्शनार्थियों के मुख सुना है। यह दिव्य गादी बनी हुई है भीलट बाबा की। यह वह दिव्य स्थान है जहाँ पर यात्री लोग भीलट बाबा के विराजमान होने की कामना लेकर के आते हैं और देव भीलट के चरणों में सिर नवा करके अपनी अपनी मनौती मांगते हैं। कहते हैं, यहाँ मांगी गई प्रत्येक मनौती पूरी होती है। आज तक कभी श्रद्धालु खाली हाथ नहीं है, ऐसा यहाँ के दर्शनार्थी बंधुओं ने हमको बताया। तो भगवान जी, यहाँ पर तो बड़े बड़े कार्यक्रम होते होंगे। भगवान कौन कौन से कार्यक्रम होते हैं बताइए।
हाँ भगवान जी ये कार्यक्रम होते रहते हैं यहाँ शोभा यात्रा निकलती है वहाँ की छठ पे साते पे और गुड़ारिया से यहाँ तक आती है शोभा यात्रा।
अच्छा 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 हाँ।
फिर जो है
यानी जो भारतीय कैलेंडर के अनुसार जो महाओं का महीना होता है, उस महाओं के महीने में छठ और सातें को शोभा यात्रा निकलती है।
जी जी।
जी और कहाँ तक जाती है?
निकलती जी। ये गुड़ारिया तक जाती है।
अरे गांव कुराड़िया तक जाती है।
बेहतर बनती के तट तक।
अच्छा अच्छा। तो बंधुओं, यह स्थान बड़ा ही दिव्य और अनुपम स्थान है। कहते हैं कि इस स्थान पर जो भी मनुष्य जो भी मनोकामना करता है, भगवान भीलट बाबा की कृपा से उसकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होती है। हमारा दर्शक बंधुओं से निवेदन है कि जब भी इधर भोपाल अथवा होशंगाबाद की यात्रा करें तो एक बार इस देव कुमड़ी नाम के गांव में आकर के और देव भीलट का दर्शन भी करें। भगवान सबके ऊपर कृपा बनाए रखें। जय हो देव भीलट बाबा की जय हो, दुर्गे महारानी की जय हो। बंधु, आज के लिए बस इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।